नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Welcome to Indian Money dot com's Hindi YouTube channel. जी हां, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में, जहां पर आज मैं बात करने वाली हूं एक बेहद प्रॉफिटेबल बिजनेस के बारे में। दोस्तों, हम हमेशा सोचते हैं कि कम लागत में ज्यादा से ज्यादा मुनाफा कमाने वाला बिजनेस हम शुरू करें, तो ऐसा ही एक बिजनेस होता है सीमेंट की ईंटें बनाने का व्यवसाय, यानी कि सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस। हम हर बार सोचते हैं कि कोई ना कोई ऐसा बिजनेस करें, कोई ना कोई ऐसा व्यवसाय करें जिसमें कम लागत लगे, कम निवेश लगे, लेकिन ज्यादा मुनाफा मिल सके। लेकिन कोई भी बिजनेस शुरू करने से पहले या उसे शुरू करने के बारे में सोचने से पहले अच्छे से समझ लेना चाहिए कि आखिर वो बिजनेस हम क्यों करें, उस बिजनेस को करने के फायदे क्या हैं और उस बिजनेस को करके हमें कितना मुनाफा होगा।
सीमेंट ब्रिक्स का जो बिजनेस है वो कई कैटेगरी में डिफाइन किया जा सकता है, जिसके अंदर होलो ब्रिक्स आते हैं और फ्लाई ऐश ब्रिक्स आते हैं और कंक्रीट सीमेंट ब्रिक्स आते हैं, जिनको इंटरलॉकिंग ब्रिक्स के रूप में जाना जाता है। सीमेंट ब्रिक्स का बिजनेस करने के लिए कोई भी व्यक्ति जो छोटी सी पूंजी से भी कार्य करना अगर चाहता है और बड़े लार्ज स्केल तक भी जा सकता है, तो इसमें बहुत बड़ा स्कोप है। आप हमारे छोटे एंटरप्रेन्योर जैसे आ, सरकार की योजनाएं हैं जिसमें मुद्रा लोन वगैरह है, अगर आप चाहें तो दस लाख रुपए की लागत से भी इस छोटे से काम को स्टार्ट किया जा सकता है और करोड़ों रुपए के इन्वेस्टमेंट के बाद भी इसको आगे बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, वो एक अपना क्षेत्र है, चूँकि फर्टिलाइज़र बिजनेस निश्चित रूप से गवर्नमेंट पॉलिसी से अफेक्ट करता है और ये एक ऐसा बिजनेस है जिसमें कम लागत में हम एक नया उद्योग स्थापित कर सकते हैं। ये कहीं ना कहीं हमारे छोटे जो युवा वर्ग के बच्चे हैं, जिनको हम चाहते हैं कि वो नौकरी ना ढूंढ के अपने उद्योग की तरफ आगे बढ़ें, और उनके लिए बहुत बड़ा मैसेज है कि आप कम पूंजी में सरकार द्वारा जो उपलब्ध कराई जा रही मुद्रा लोन जैसी राशि है, दस लाख रुपए की पूंजी के अंदर भी आप ये काम कर सकते हैं और छोटे छोटे स्थान पर कर सकते हैं।
फ्लाई ऐश ब्रिक्स भी कहा जाता है सीमेंट ब्रिक्स को। ये एक अच्छा रिटर्न देने वाला व्यवसाय है। फ्लाई ऐश ब्रिक्स को सीमेंट की ईंट इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ये सीमेंट से बनती है। इनका चलन आजकल काफी ज्यादा है। तो अगर आप भी सोच रहे हैं ये बिजनेस करने के बारे में, तो मैं आपको बता दूं कि आप इसमें न्यूनतम दो लाख का निवेश भी कर सकते हैं। आप आठ लाख के निवेश से भी इसे शुरू कर सकते हैं और अधिकतम आप बीस लाख के निवेश से भी इसे शुरू कर सकते हैं। अगर मैं कमाई की बात करूं तो इस बिजनेस के पहले दो महीने में ही लाखों की कमाई आप कर सकते हैं। बस आपको थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करनी होगी। भारत में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी सीमेंट से बनी ईंटों का प्रचलन बहुत बढ़ रहा है, क्योंकि घर बनाने में इन ईंटों का इस्तेमाल आता है, सड़क बनाने में इन ईंटों का इस्तेमाल आता है, घर की दीवार के दोनों तरफ जो फिनिशिंग लोग आजकल कराते हैं उसमें इन ईंटों का इस्तेमाल भी वो करते हैं।
और दूसरी बात, इन ईंटों से आपको नमी की समस्या से भी राहत मिलती है। तो अगर बारिश भी हो रही है तो भी इन ईंटों पे कोई असर नहीं होता है। तो अगर आप सोच रहे हैं कि कोई नया व्यवसाय शुरू करना है, थोड़े से पैसे आपने जमा कर लिए हैं, या फिर अगर आपने पैसे नहीं भी जमा किए हैं तो लोन भी आप ले सकते हैं और इस व्यवसाय को शुरू कर सकते हैं।
ये बहुत छोटा उद्योग है और इसके लिए बहुत अधिक पूंजी की आवश्यकता नहीं है। अगर हम सीमेंट जिगजैग ब्रिक्स की बात करते हैं तो ये दस लाख रुपए की पूंजी में इसको स्टार्ट किया जा सकता है। लेकिन जैसे जैसे हम इसके आगे अगले सेगमेंट में जाएंगे, फ्लाई ऐश लगाएंगे या और उससे ऊपर होलो ब्रिक्स बनाएंगे, तो इसकी जो पूंजी है, मशीन और फिर सारा वर्किंग कैपिटल को मिला के लगभग एक करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट इसमें होता है। और इसको अपने साथ बहुत सारी स्कीम्स हैं गवर्नमेंट की, जिनके माध्यम से बैंकों से ऋण उपलब्ध है, उसको लिया जा सकता है। दस लाख रुपए की ये प्लांट एंड मशीनरी और उसके जो बेसिक रॉ मटेरियल है आपका लगाने के लिए, तो ये एक वर्किंग कैपिटल वर्कआउट की गई है इसकी एक वीक के लिए। अगर हम महीने की बात करेंगे तो ये थोड़ा सा इसमें रॉ मटेरियल में कॉस्ट बढ़ेगी। दूसरा, इसमें अगर आप लैंड एंड मशीनरी लेंगे तो ये प्लांट बढ़ जाएगा, फिर ये प्रोजेक्ट लगभग पचास लाख का हो जाएगा, क्योंकि इसमें ज़मीन को ख़रीदना, शेड को बनाना और फिर मशीनों को लेना, ये केवल दस लाख रुपए में मशीन और उसके रॉ मटेरियल का अरेंजमेंट हो सकता है। इसमें अगर आपके पास भूमि उपलब्ध है तब इसमें काम चल जाएगा। अगर आपको भूमि लेनी है तो उसके लिए आपको खर्चा देना पड़ेगा। हालांकि इसमें कोई बहुत बड़ा शेड की आवश्यकता नहीं होती है, स्टोरेज के लिए केवल सीमेंट को प्रिक्योर करना रहता है, उसके लिए सीमेंट का एक गोडाउन बनता है। बाकी आपकी प्लांट एंड मशीनरी एक छोटे से शेड में आ जाती हैं, वो बहुत बड़ा शेड नहीं है, पाँच सौ स्क्वायर फीट के एरिया में उसको कवर किया जा सकता है। क्योंकि ये ब्रिक्स ऐसी है, इसके लिए कहीं रखने के लिए, स्टोरेज के लिए कोई शेड की आवश्यकता नहीं है, खुले में रहती है और उसकी जितनी खुले में रहेगी उतनी क्वेयर होगी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। हमारे पास चूँकि भूमि का अरेंजमेंट था, दूसरी फैक्ट्री वहाँ लग रही है, उसी के साथ ही ये इसको सेगमेंट को लगाने के लिए एक पाँच सौ स्क्वायर फीट का अलग से शेड लगाया और उसमें मशीन लगा दी, गोडाउन वगैरह अवेलेबल है। तो हमारा करीब दस लाख रुपए की पूंजी की लगाने के बाद ही हमने काम स्टार्ट कर दिया।
चलिए आपको मैं ये भी बताती हूँ कि क्या-क्या चीजें चाहिए होती हैं सीमेंट ब्रिक को बनाने के लिए। इसके लिए आपको जिस जिस रॉ मटेरियल की जरूरत होती है वो ज्यादातर होता है लाइमस्टोन, रेत और राख। ये राख कोयले से बिजली पैदा करने वाले प्लांट से आपको प्राप्त होती है। और भी काफी सारे रॉ मटेरियल्स जो हैं वो यूज होते हैं, जिनके बारे में आपको हमारे इस कोर्स में पता चलेगा।
सीमेंट ब्रिक्स बनाने के लिए जिन इक्विपमेंट्स की आवश्यकता है उसमें सबसे पहले है कंक्रीट मिक्सचर। तो ये बड़ी आसानी से उपलब्ध है, करीब डेढ़ लाख रुपए इसकी कॉस्ट है। ये हाइड्रोलिक मिक्सचर होता है, इसके अंदर कंक्रीट, सीमेंट और डस्ट का मिक्सचर किया जाता है जो ब्रिक्स बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा जब ये मोटर तैयार हो जाता है तो इसको हम जो मोल्ड्स हैं ब्रिक्स के उसको रखते हैं वाइब्रेटर के ऊपर। ये वाइब्रेटर मशीन है, एक मशीन से भी काम चलता है, लेकिन इसकी सीक्वेंस बना रहे हैं, इसमें कम से कम दो मशीन लगाते हैं और ये वाइब्रेशन के द्वारा मोल्ड्स चलते हैं और उसके बाद फिर इसका फिक्सिंग हो जाती है। एक सीमेंट कंक्रीट मिक्सचर हो गया, एक वाइब्रेटर हो गया और एक सीमेंट के जो घोल होता है उसको मिलाने के लिए एक मिक्सचर की आवश्यकता होती है। जो कंक्रीट मिक्सचर है ये करीब डेढ़ लाख रुपए का है, एक लाख पचास हज़ार के आसपास। और ये जो वाइब्रेटर है ये पचपन हज़ार के पचपन से साठ हज़ार रुपए का एक वाइब्रेटर टेबल आती है। इस तरीके से एक से दो टेबल्स ली जा सकती हैं। और इसका जो सीमेंट घोल बनाने का जो मिक्सचर है वो थर्टी फाइव थाउजेंड से फोर्टी थाउजेंड के आसपास मिलता है। और ये कंक्रीट मिक्सचर और वाइब्रेटर टेबल्स और सीमेंट मिक्सचर, ये सारी मशीनें लोकल एरियाज़ में हर जगह, गाज़ियाबाद में, लखनऊ में, कानपुर में, हर जगह उपलब्ध हैं। और इसके जो मोल्ड्स हैं वो भी हर जगह अवेलेबल रहते हैं, इसके मार्केट हैं और वहाँ से बड़े आराम से इनको लिया जा सकता है। जहाँ तक कॉस्ट की बात है तो कंक्रीट मिक्सचर डेढ़ डेढ़ लाख के आसपास और ये सिक्सटी थाउजेंड के आसपास की इसकी मशीन है जो टेबल है। और मोल्ड्स कई तरीके के बनते हैं, जिसमें प्लास्टिक मोल्ड्स होते हैं, ये तीस रुपए से लेके और पचास रुपए तक के विभिन्न एंगल्स के और मटेरियल के, कुछ रबराइज्ड होते हैं, कुछ हार्ड प्लास्टिक के होते हैं, वो अवेलेबल हैं और हर जगह मिल जाते हैं। नहीं नहीं, ये केवल जो जिगजैग इंटरलॉकिंग टाइल्स है जो सड़क पर लगती है, ये केवल उसके लिए हैं। और अगर आप फ्लाई ऐश मशीन ब्रिक्स की बात करेंगे, उसके लिए एक ऑटोमेटिक मशीन आती है और वो करीब पंद्रह लाख के आसपास की मशीन है। उसमें ऑटोमेटिक ब्रिक बन के बाहर आती है और वो कॉस्टली मशीन है और गाजियाबाद वगैरह से उसको लिया जा सकता है, उसके वहाँ पर डीलर हैं। और इसके अलावा गुजरात में राजकोट वगैरह में ये मशीन बनती है। और जो होलो ब्रिक्स है वो भी उसी से बनाई जाती है।
सीमेंट की ईंट बनाने के लिए मशीनों पर आप कितना निवेश कर सकते हैं, आपकी मशीन कैसी होगी, ये सारी चीजें जो हैं वो बदल सकती हैं। जैसे कि आप कौन से लेवल का बिजनेस शुरू कर रहे हैं। अगर आप छोटे लेवल पे शुरू कर रहे हैं, यानी कि आप मैनुअल मशीन से शुरू कर रहे हैं, तब आपको थोड़ा सा ज्ञान होना चाहिए और आप एक सेमी ऑटोमेटिक मशीन लेकर अपने बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं और बाद में आप उसे बढ़ा सकते हैं। बाद में आगे जाकर आप फुली ऑटोमेटिक मशीन भी खरीद सकते हैं, जैसे जैसे आप और महंगी मशीनें खरीदेंगे आपकी कमाई जो है वो और ज्यादा होती जाएगी। और एक आपको मैं बात बता दूं कि अगर आप ये सोच रहे हैं कि कच्चा माल आप कहां से खरीदेंगे, तो चाहे आप भारत के किसी भी शहर में रहते हो, आप ऑनलाइन माध्यम से भी कच्चा माल जो है वो सीमेंट की ईंट बनाने के लिए खरीद सकते हैं। चलिए अब थोड़ी सी और बात कर लेते हैं लागत की, यानी कि कॉस्ट जो है वो कितनी आती है। देखिए, अगर आप एक छोटी मशीन खरीदते हैं तो एक छोटी मशीन जो होती है वो प्रति घंटा आठ सौ ईंटें बना सकती है और अगर मशीन प्रतिदिन आठ घंटे चलती है तो आप हिसाब लगा सकते हैं कि eight into eight hundred is sixty four hundred, मतलब चौसठ सौ ईंटें प्रतिदिन बन सकती हैं, जिसमें एक ईंट पर दो रुपए हमें बचते हैं, यानी कि हम एक दिन में बारह हजार आठ सौ रुपए कमा सकते हैं। तो सीमेंट की ईंट को आपने बना तो लिया, लेकिन आप इसे बेचेंगे कहां?
अगर आपकी ब्रिक्स जा रही है और कहीं पर्टिकुलर प्लेस पर लगी हुई है तो उसकी जो क्वालिटी है उसको जज करने के लिए अगर आपकी ब्रांडिंग साथ में जा रही है तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसलिए इसमें एक ऐसा अभी फ़िलहाल नहीं किया गया है, लेकिन आगे हम लोगों का ये प्लान है कि हम अपने मोल्ड्स को अपने ब्रांड से उसको लगाएंगे, जिससे जो मोल्ड मोल्ड आएंगे और वो जब उसके ऊपर ब्रिक ब्रिक बनेगी तो उस पर वो इम्पोज हो जाएगा हमारा नाम। तो अभी जैसे पारस हमारा ग्रुप है वो उस नाम को इम्पोज करेंगे और आगे से ईंट पारस ब्रांड में दिखाई देगी। बिजनेस में ऑफर्स का बहुत ही ज़्यादा योगदान होता है, तो इसमें आप इंसेंटिव के रूप में या ऑफर्स के रूप में कुछ ना कुछ इंसेंटिव देना पड़ता है, जिससे कि आपके ब्रांड को अधिक से अधिक लोग परचेज़ करें और उसका लाभ आपको मिले। फ़िलहाल अभी सेल्स के लिए कोई वेबसाइट डिज़ाइन नहीं की है और चूँकि ये लोकल एरियाज़ में ही अभी इसका काम हो जाता है और आगे फ्यूचर में अगर ऐसा लगेगा कि इसको हम लोग एक ज़िले से बाहर भेजने की क्षमता में है तो इस पर विचार किया जा सकता है। अभी फ़िलहाल तो ये ऑफलाइन बिजनेस ही है, क्योंकि ऑनलाइन बिजनेस में अभी कोई स्कोप नहीं है इसका, और ऑर्डर्स वगैरह भी पर्सनल कांटेक्ट पर ही मिलते हैं। ऑनलाइन बिजनेस वो चलती हैं जो ऑलरेडी अपने आप में पॉपुलर हो चुकी हैं और उनकी डिमांड सेल्फ जनरेटेड है, वो आप ऑनलाइन कभी भी उसका ऑर्डर मंग दे के मंगा सकते हैं। लेकिन जिस पे आपको परसुएट करना है, जिसमें आपको डिमांड जनरेट करनी है, वो ऑफलाइन ही करनी पड़ेगी।
दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आप Financial Freedom App पे जो भी बिजनेस कोर्स देखते हैं उसमें हम देश के अलग-अलग भागों से चुनकर आपके लिए एक्सपर्ट्स लेकर आते हैं, गुरु लेकर आते हैं, मेंटर लेकर आते हैं, जो कि आपको सारी जानकारी देते हैं। तो इस कोर्स में भी हमारे जो इस कोर्स के गुरु हैं, मेंटर हैं, वो एक बहुत ही एक्सपीरियंस्ड व्यक्ति हैं। आगे आने वाले भागों में मैं आपका उनसे इंट्रोडक्शन कराऊंगी। वो आज इस कोर्स में आपको सिखाएंगे कि सीमेंट ब्रिक मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस आखिर होता क्या है। मैंने आपको जो जानकारी दी है वो केवल एक बुनियादी जो है जानकारी वो है, लेकिन हमारे जो मेंटर हैं वो आपको बताएंगे कि ये बिजनेस कैसे होता है, इसे कौन-कौन कर सकता है, क्या इस बिजनेस को भारत में हर जगह किया जा सकता है, सीमेंट ब्रिक्स की डिमांड जो है वो कितनी है। साथ साथ वो आपको ये भी बताएंगे कि बनाने के बाद ब्रिक्स आप कहां बेच सकते हैं। वो आपसे बात करेंगे इनकम के बारे में, एक्सपेंसेस के बारे में, वो आपको बताएंगे रजिस्ट्रेशन के बारे में, लाइसेंसेस के बारे में। और इतना ही नहीं, अपने बिजनेस से जुड़े जो सीक्रेट टिप्स होते हैं, जी हाँ, आपकी तरक्की के लिए जो टिप्स हैं वो भी वो आपको देंगे। इतना ही नहीं, हमारे मेंटर आपको ये भी बताएंगे कि इस बिजनेस में क्या-क्या चुनौतियां आ सकती हैं, कैसे आप उन चुनौतियों का सामना कर सकते हैं। आपको सिर्फ चाहिए थोड़ा सा जज्बा कि जी हाँ, आप शुरू करना चाहते हैं सीमेंट ब्रिक बिजनेस, और आप इस कोर्स को अंत तक अच्छे से देखिए। और मैं आपसे सिर्फ इतना कह सकती हूं कि जब आप इस कोर्स को पूरा कर लेंगे तो आप सक्षम हो जाएंगे अपना खुद का बिजनेस शुरू करने के लिए। एक और बार मैं आपको बता देती हूं कि अगर आप अपना खुद का सीमेंट की ईंटों का व्यवसाय खोलते हैं, सीमेंट ब्रिक मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस शुरू करते हैं, तो आप कम से कम हर महीने एक लाख रुपए तक की कमाई कर सकते हैं। और ये मैंने कम से कम कहा है। हमारे जो मेंटर है उन्होंने हमें इस कोर्स के दौरान बताया कि अगर कोई बड़े स्केल पर इस बिजनेस को करे तो एक साल में एक करोड़ या फिर एक साल में वो दस करोड़ रुपए तक भी कमा सकते हैं। जी हाँ, ये सब डिपेंड करता है आपकी लागत पे। अगर आपने छोटे स्केल से शुरू किया है, लागत आपकी जो है वो बहुत कम है, तो आप एक लाख रुपए प्रति महीना कमा सकते हैं। लागत अगर आपकी ज्यादा है तो आप दस लाख प्रति महीना भी कमा सकते हैं। ये इतना प्रॉफिटेबल बिजनेस होता है, इतनी डिमांड में है cement bricks. Cement brick manufacturing business की अच्छी बात यह है कि रोजाना हजारों ईंटों का हो सकता है उत्पादन। और जैसा कि आप जानते हैं, तेजी से हो रही है अर्बनाइजेशन। बिल्डर जो हैं वो ऐश ईंटें यानी सीमेंट की ईंटों का बहुत इस्तेमाल कर रहे हैं। इन सभी ईंटों की जो मांग है वो बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है और इस कारोबार के लिए निवेश जो है वो आप चुन सकते हैं, आपको कितना करना है। कम निवेश करना है, सौ गज की जमीन पे आपको शुरू करना है तो आप वो भी कर सकते हैं। साथ में अगर मैं लेबर की बात करूं तो आपको सिर्फ पांच से छह लोगों की जरूरत पड़ेगी और स्टार्टिंग में तो आप कम लोगों से भी शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, इस कारोबार में जब आप निवेश करते हैं तो अधिकतर हिस्सा जो है वो मशीनरी में ही जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे लाखों की बातें हो रही हैं और अगर आपके पास लाखों रुपए नहीं है तो क्या करें। तो मैं आपको बता दूं कि इस कारोबार के लिए बैंक से लोन लेकर भी आप शुरू कर सकते हैं। प्रधानमंत्री रोजगार योजना, मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना, ये बहुत सारी ऐसी योजनाएं हैं, मुद्रा लोन है, जिनके थ्रू आप लोन लेकर भी इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि ये जो कम मिट्टी वाले इलाके होते हैं, यहां पर इनकी मांग जो है वो बहुत ज्यादा है। उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश जैसे राज्यों में मिट्टी की कमी की वजह से ईंटों का उत्पादन नहीं होता, इसीलिए यहां पर जो है उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब जैसे राज्यों से ईंटें मंगवाई जाती हैं, जिससे ट्रांसपोर्टेशन का खर्च बढ़ता है। ऐसे में पहाड़ी इलाकों में इस मशीन की मदद से स्टोन डस्ट और सीमेंट से ईंटें बनाने का काम आप शुरू कर सकते हैं। आपको बहुत फायदेमंद हो सकता है ये काम। जी हाँ, मैं आपको बता दूं कि हिमाचल में मेरे गांव में ही जो है इन ईंटों का इस्तेमाल हुआ है सड़क बनाने के लिए। वो जो बाहरी सड़क होती है उससे जो गांव के अंदर की सड़क है उसमें इन्हीं ईंटों को बिछाया गया है ताकि बारिश में भी जो है कोई खराबी ना हो और अगर किसी छोटे व्हीकल को जाना है तो वो जा सके। तो बहुत सारी जगह इसकी डिमांड है। इनफैक्ट आपने अभी अभी यूनियन बजट देखा होगा तो आपने ये सुना होगा कि सरकार जो है वो हर जगह बहुत सारे हाईवेज बनाने वाली है, यानी कि गांव-गांव को शहर-शहर से जोड़ने वाली है। जी हाँ, तो जब ये सब हाईवेज बनेंगे तब गांव में भी इन सीमेंट ब्रिक की जो है वो बहुत ज्यादा डिमांड बढ़ जाएगी। और आपको पता ही है कि प्रधानमंत्री की ये जो योजना है कि हर गांव-गांव तक सड़क जो है पहुंचे, गांव के अंदर जो है वो गलियां जो है वो बिल्कुल पक्की कर दी जाएं, तो इन योजनाओं के तहत भी जो है गवर्नमेंट भी आपसे खरीद सकती है ये सीमेंट ब्रिक्स यदि आप इन्हें बनाते हैं। मैं आशा करती हूं कि अब आप अच्छे से समझ गए होंगे कि कितना ज्यादा मुनाफे वाला बिजनेस है ये सीमेंट की ईंटें बनाने का बिजनेस। आप जहां पर भी रहते हैं, चाहे शहर में रहते हैं या गांव में, कोशिश करें कि आप जो हैं अपना खुद का सीमेंट ब्रिक मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस जो है वो शुरू कर पाएं। अगर आपके पास सेविंग्स नहीं है तो लोन आप ले सकते हैं, लेकिन शुरू करने के बारे में सोचें जरूर। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें और जरूर जरूर कमेंट्स में लिखें कि आप और कौन से वीडियोस देखना चाहते हैं, आप और कौन से कोर्सेज हमारे ऐप पे देखना चाहते हैं। इस कोर्स को देखने के लिए आपको डाउनलोड करना है हमारा Financial Freedom App. जी हाँ, इंडियन मनी डॉट कॉम के Financial Freedom App को आप Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं। एंड्रॉयड, आईफोन दोनों के लिए ये ऐप बना हुआ है। छह लैंग्वेजेस हैं इस ऐप पे। जी हाँ, Hindi, English, Tamil, Telugu, Malayalam और Kannada, और छह सौ पचास से भी ज्यादा कोर्सेज हैं। तो फटाफट से ऐप डाउनलोड कर लीजिए और आत्मनिर्भर बन जाइए। This is your host Sugandh Sharma signing off.